हेलो फ्रेंड्स, वेलकम, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे लाल मृदा के बारे में। इससे पहले जो वीडियो थी उसमें मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो जलोढ़ मिट्टी होती है उसके बारे में मैंने आपको बताया था। छः मिनट, साढ़े छः मिनट की जो है पूरी पूरी वीडियो है, जिसमें छोटा सा ही पोर्शन है, लेकिन पूरे नौ क्वेश्चन आपके सामने आ जाते हैं। बिल्कुल हर एक लाइन में हर एक जो क्वेश्चन है वो आपको मैंने यहाँ पे गिनवा दिया था कि कैसे कैसे क्वेश्चन अपना आ सकता है, ठीक है। तो आज हम करेंगे दूसरी मिट्टी के बारे में, वो है हमारी लाल मृदा, ठीक है। क्योंकि आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे आपका एस टी जो एस एस टी पूछ लिया जाता है या फिर आपका जनरल अवेयरनेस पूछ लिया जाता है, जिसमें ज्योग्राफी, एस एस टी ये सारी चीज़ें अपनी ऐड हो जाती हैं, तो वहाँ के लिए आपके लिए इसको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। चलिए फिर सीधा सीधा अब चलते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो लाल मिट्टी है उसका निर्माण कैसे होता है, क्योंकि हमने जलोढ़ मिट्टी के बारे में बताया था कि जलोढ़ मिट्टी का जो निर्माण है वो कैसे होता था, नदियों के द्वारा लाई गई मिट्टी से जलोढ़ मिट्टी बन जाया करती थी। अब लाल मिट्टी की बात करते हैं। इसका निर्माण जलवायविक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप रवेदार एवं कायांतरित शैलों के विघटन एवं वियोजन से होता है। इस मिट्टी में सिलिका एवं आयरन की बहुलता पाई जाती है। हमने जब पिछली जलोढ़ मिट्टी की बात करी तो उसमें पोटास जो है बहुत ज़्यादा पाया जाता है और सबसे उपजाऊ मिट्टी वो थी। लेकिन लाल मिट्टी की बात करें तो लाल मिट्टी का जो निर्माण होता है ये जलवायुवीय परिवर्तन, यानी कि जो मिट्टी में जो जल होता है, ठीक है, उसमें जो कुछ चेंजेस आ जाते हैं या फिर जो अपने कायांतरित शैल होते हैं वो टूट जाते हैं, विघटित हो जाते हैं, ठीक है, तो उस इन सभी प्रक्रिया से हमारी क्या होती है, लाल मिट्टी बनती है। नेक्स्ट क्या है, मिट्टी में सिलिका और आयरन। याद रखना कि जो लाल मिट्टी होती है ना उसमें सिलिका और आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो जैसे देखिए लाल मिट्टी ल से है, सिलिका में भी ल है, तो इस तरह से आप थोड़ा सा कनेक्ट करके इसको याद करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। याद रखना कि जो सिलिका है वो लाल मिट्टी में पाया जाता है, आयरन भी अपना लाल मिट्टी में ही पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, लाल मिट्टी का लाल रंग लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, ठीक है, याद रखना। अब फिर से हम यही चीज़ कर सकते हैं कि लौह में भी अपना ल आया हुआ है और लाल मिट्टी में भी ल होता है, तो याद रखिएगा कि लाल मिट्टी का जो लाल रंग होता है ये लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। लेकिन जल योजित रूप में ये पीली दिखाई देती है, मतलब ये कहें कि दिखाई ये जल योजित में पीली देती है, लेकिन लाल मिट्टी का रंग ऑफकोर्स लाल होता है जो कि लौह ऑक्साइड की उपस्थिति से होता है, जिसमें सिलिका भी पाया जाता है और आयरन भी अपना पाया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है, यह अम्लीय प्रकृति की मिट्टी होती है, ठीक है। याद रखना, एक अपना अम्लीय होता है, एक अपना क्षारीय होता है, लेकिन जो लाल मिट्टी होती है ये अम्लीय प्रकृति की होती है। अब देखो अम्लीय में भी अपना ल आया हुआ है, मुझे नहीं पता है कैसे आता जा रहा है, ठीक है। तो अम्लीय जो लाल मिट्टी होती है ये भी हमारी अम्लीय प्रकृति की होती है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है। यह मिट्टी प्राय उर्वरता विहीन बंजर भूमि के रूप में पाई जाती है, ठीक है। याद रखना कि ये जो लाल मिट्टी है उसमें कोई भी उर्वरकता नहीं होती है, इसमें कोई भी आप फसल नहीं उगा सकते, पूरी तरह से बंजर भूमि होती है। बंजर भूमि ऐसी भूमि होती है जहाँ पर कोई भी कृषि नहीं की जाती, बस वो ऐसे ही छोड़ दी जाती है। आपके आसपास भी आपने कुछ ऐसे एरिया देखे होंगे ना, वहाँ पर कोई फसल होती है, बस जो प्राकृतिक रूप से कुछ पेड़ पौधे कुछ झाड़ियाँ उग जाती हैं, वो वैसी ही पड़ी रहती है ज़मीन। वो ऐसे तो खाली है, कोई भी आके उसमें खेती बाड़ी कर सकता है, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसी ज़मीन होती है जो बिल्कुल ही बंजर होती है, आप उसमें कोई फसल उगा दें उसमें कोई फसल नहीं पनपने वाली, ठीक है। तो याद रखना कि लाल मिट्टी, क्योंकि देखो अब यहाँ से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं कि लाल मिट्टी क्या होता है, खतरे का साइन होता है। खतरे का मतलब जहाँ पर आप कोई फसल ही नहीं कर सकते, मतलब इतनी ज़्यादा ख़राब मिट्टी होती है, मतलब थोड़ा बैड सेंस में आप इसको ले सकते हैं कि ये ख़राब मिट्टी होती है, लाल रंग ख़राब माना जाता है अपने इंडिया में भी हम लोग बात करें तो, ठीक है। तो ये ख़राब होता है इसलिए इसमें कोई फसल नहीं उगा सकते क्योंकि ये बंजर भूमि होती है। इस तरह से थोड़ा कनेक्ट कर लेंगे तो याद रहेगा, है ना। हमें तो बस याद रखने से मतलब है, चाहे हम कोई भी कहानियाँ बना लें, क्या मतलब बनता है उससे, है ना। इस मिट्टी में कपास, गेहूँ, दालें व मोटे अनाज की कृषि की जाती है, ठीक है। ये कह रहे हैं कि इस मिट्टी में कपास, गेहूँ, दालें और मोटे अनाज की कृषि की जा सकती है, ठीक है, जा सकती है। यहाँ पे कहा है कि इसमें जो है वो हम इसकी फसल की खेती कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी यहाँ पर कि जो बंजर भूमि होती है, ठीक है, वहाँ पर कोई फसल हम नहीं कर सकते, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा भर भर के हम उर्वरक पदार्थ डाल दें या उसकी अच्छे से सिंचाई करें या उसको जो है वो बन कृषि लायक बना दें तो उसमें कुछ फसलें जो है वो उगाई जा सकती हैं। आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी कि जैसे हम अपने जलोढ़ मिट्टी की बात कर रहे थे तो उसमें बहुत सारी फसलों के नाम दिए गए थे, यानी वो मिट्टी इतनी अच्छी थी, पहले बता रखा था कि सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी कौन सी है, जलोढ़ मिट्टी है, जिसमें आप बहुत सारी फसलें उगा सकते हैं। लेकिन लाल मिट्टी ऐसी है जो कि बंजर भूमि होती है और बहुत ही कम फसल आप इसमें उगा सकते हैं। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कपास, गेहूँ, दालें, मोटे अनाज, ये ही कुछ कुछ प्रकार की फसलें हैं जो इसमें उगाई जा सकती हैं, लेकिन बहुत मुश्किल काम हो सकता है क्योंकि फसल इसमें ख़राब भी हो सकती है, क्योंकि ये बिल्कुल भी फसल उगाने लायक जैसी भूमि नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद है भारत में यह मिट्टी आंध्र प्रदेश एवं मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग, छोटा नागपुर के पठारी क्षेत्र, पश्चिम बंगाल के उत्तरी पश्चिम ज़िले, मेघालय के गारो, खासी। देखो यहाँ पर कुछ जगहें हैं, आपको इतना जगह ही याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस हो सके तो याद कर लेना कि ये जो मिट्टी है ये अपनी आंध्र प्रदेश में भी मिलती है, महाराष्ट्र में मिलती है, नागालैंड में, राजस्थान में, तमिलनाडु भी लिखा है, कर्नाटक, इस तरह के कुछ भागों में हमें ये लाल मिट्टी देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर हम इस पर बात नहीं करेंगे। और एक चीज़ और भी आपको नोटिस करें, जैसे आंध्र प्रदेश भी एक तटीय क्षेत्र आ जाता है, ठीक है, राजस्थान भी एक सीमा से लगता हुआ है, ठीक है, महाराष्ट्र बीच में ज़रूर आ जाता है, लेकिन ऑलमोस्ट जैसे कर्नाटक है, तमिलनाडु है, ये कहीं ना कहीं सीमा से लगे हुए हैं। सीमा से जो हमारी बाउंड्री होती है, ठीक है, उससे लगे हुए इसलिए है क्योंकि ये पानी से जुड़ी हुई मिट्टी होती है, तो ठीक है, इसलिए मैं इसको थोड़ा यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद है चूना का इस्तेमाल कर लाल मिट्टी की उर्वरता बढ़ाई जा सकती है, ठीक है, बढ़ाई जा सकती है। यहाँ पर भी उन्होंने बढ़ाई जा सकती की बात करी है, क्यों? क्योंकि ये जो लाल मिट्टी होती है ये क्या होती है, ये अपनी उपजाऊ नहीं होती है, इसलिए जो है इसको, लेकिन अगर हम इसमें चूना का इस्तेमाल कर लेंगे तो हम इसमें थोड़ा सी इसकी उर्वरता को ला सकते हैं, ले, ठीक है। तो आजकल, आज के लिए हम इसमें इतना ही करने वाले हैं, ठीक है। अब चलो इसमें भी आपको मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। पहला जो पॉइंट आता है, पहला जो हमारा क्वेश्चन बनता है वो यही है कि लाल मिट्टी जो है ये बनती कैसे है। दूसरा आता है इसमें सिलिका और आयरन पाया जाता है। तीसरा है इसका लाल रंग, ये तो आप बिल्कुल ही याद रख लेना कि लाल मिट्टी का जो रंग होता है ना वो किस वजह से होता है, लौह अय, जो लौह ऑक्साइड है, ठीक है, उसकी वजह से होता है। ये तीसरा क्वेश्चन हो गया। फिर है ये अम्लीय प्रकृति की होती है, ये चौथा क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस की कमी होती है, ये हमारा पांचवा क्वेश्चन आ जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि ये मिट्टी जो होती है उर्वरता विहीन और यानी कि बंजर भूमि होती है, छठा हमारा क्वेश्चन आ जाता है। फिर है यह मिट्टी में कपास, गेहूँ, दालें उगा सकते हैं, ये सातवां क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। उसके बाद आठवां है कि ये आंध्र प्रदेश और राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक इस तरह के क्षेत्रों में पाई जाती है। और नौवां क्वेश्चन आ जाता है कि चूना का इस्तेमाल करके आप लाल मिट्टी की उर्वरता को बढ़ा सकते हैं। आपको ऑप्शन दिए जाएँगे, अलग-अलग उर्वरकों के नाम दिए जाएँगे और उसी में से चूना दिया जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि लाल मिट्टी को अगर हमने उपजाऊ बनाना है तो हमें चूना का इस्तेमाल करना होगा, ठीक है। तो पूरे चूना लगा लो लाल मिट्टी में, <laughs> ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा कहीं ना कहीं याद रहेगा आपको। तो नौ क्वेश्चन तो आपके इसी छोटे से पैराग्राफ में हो चुके हैं, ठीक है। तो आज के लिए हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं कि आपको ठीक लग रहा है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए किसी को शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को, सभी इसको आराम से पढ़ सकते हैं, है ना। So thank you so much friends, thank you.